हेलो स्टूडेंट, ये आपका लेसन नंबर फोर है, कूड़े से हरियाली तक। तो बच्चों, कूड़ा बीमारी का घर होता है, ये सभी जानते हैं। अगर इसका सही तरीके से उपयोग करें तो हम इससे लाभ भी पहुंचाया जा सकता है इस कूड़े से। तो बच्चों, इस कहानी में छोटे छोटे बच्चों ने यही समझाया है कि इस कूड़े को कैसे प्रयोग करते हैं, कैसे डालना चाहिए। इस कहानी में चार बच्चे होते हैं, रवि, अनम, प्रिया और डेविड, जो कि एक ही मोहल्ले में रहते हैं। संडे के दिन सभी बच्चे डेविड के पापा के साथ बगीचे में घूमने जाते हैं। रास्ते में बच्चे देखते हैं कि बहुत गंदी बदबू आ रही है। उन्हें सड़क पर चारों तरफ़ कूड़ा बिखरा हुआ दिखता है। तो बच्चे इधर उधर देखते हैं कि सड़क पे इतना कूड़ा गिरा हुआ है और कूड़ा घर खाली रखा हुआ है। सभी बच्चे सोचते हैं कि हम कितने आराम से घूमने जा रहे थे, मगर इस दुर्गंध ने हमारा सारा मज़ा ख़राब कर दिया। वो सोचते हैं कि यहाँ से जल्दी निकले, नहीं तो हम सब बीमार पड़ जाएँगे। बच्चे सोचते हैं कैसे लोग हैं जो कूड़ेदान की जगह उनके बाहर फेंक देते हैं कूड़ा। डेविड के पापा कहते हैं बच्चों से कि चलो हम दूसरे पार्क में चलते हैं। बच्चे वहाँ से जाने लगते हैं, तभी उन्हें एक व्यक्ति प्लास्टिक की थैली में कूड़ा लेकर आता हुआ दिखता है और दूर से उसे फेंकने लगता है। बच्चे उसे देख लेते हैं फेंकते हुए और चिल्लाकर उसे रोक देते हैं और उससे पूछते हैं कि तुम यहाँ पे कूड़ा क्यों फेंक रहे हो? उसके पास जाकर बच्चे उससे पूछते हैं कि तुम यहाँ कूड़ा क्यों फेंक रहे हो? वह व्यक्ति शर्मिंदा होते हुए बच्चों से माफ़ी माँगता है और कहता है कि कूड़ा घर के बाहर पहले से ही इतना कूड़ा पड़ा है, इसलिए वह वहाँ तक नहीं जा पा रहा है और वह इतने दूर से कूड़ा फेंक रहा है। डेविड उसे बताता है कि अगर सभी लोग ये सोचने लगे तो सड़क पर कूड़ा बढ़ जाएगा और वह उसे रास्ता बताता है कूड़ा घर जाने का। बच्चे देखते हैं कि उसके कूड़े में कितनी प्लास्टिक की थैली और बहुत सारे रद्दी कागज़ थे। प्रिया कहती है, कौन सी नई बात है, प्लास्टिक की थैलियाँ और रद्दी कागज़ तो सभी के घर में निकलते हैं कूड़े में और उन्हें फेंकना ही पड़ता है। रवि कह, रवि कहता है कि ठीक कहती हो प्रिया, हमें इसे फेंकना तो पड़ता है, लेकिन अच्छा हो अगर हम अलग अलग तरह का कूड़ा अलग अलग डिब्बों में डालें। वे उससे पूछती है कि कैसे? रवि उसे समझाता है कि रसोई घर का कूड़ा जिसे जानवर खा सकते हैं, उसे हम एक अलग डिब्बे में रख सकते हैं। जो चीज़ें दोबारा इस्तेमाल की जा सकती हैं, जैसे कांच और लोहे, प्लास्टिक के सामान आदि, एक अलग डिब्बे में डालें तो कितना अच्छा होगा। गाय बकरी को भी खाना मिल जाएगा और कांच, लोहा, प्लास्टिक आदि सामान को दोबारा इस्तेमाल किया जा सकता है। सबसे बड़ी बात है कि कूड़ा कम भी हो सक जाएगा। प्रिया कहती है, रवि तुम्हें तो बहुत सारी बातें पता हैं, लेकिन हमें भी कम से कम सामान खरीदना चाहिए ताकि हमें कूड़ा कम हो। अनम कहती है कि सही कह रही है प्रिया, जितना ज़्यादा सामान हम इस्तेमाल करेंगे उतना ही ज़्यादा कूड़ा निकलेगा।
वह व्यक्ति उन चारों बच्चों की बातें सुनता है, आप लोगों की और वह उनसे कहता है कि आप लोगों की बातें बिल्कुल सही हैं और मैं अब यही कोशिश करूँगा कि कूड़े को सही जगह पहुँचाऊँ और कम से कम कूड़ा पैदा करूँ और तुम्हारे इस संदेश को भी मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाऊँगा। तो बच्चों, आज इतना ही। अगला, अगली वीडियो में बताएँगे आगे का।